अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों के कुछ सवालों का जवाब देने वाला हूं, तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम आज का लेते हैं पहला कमेंट। यहाँ पर आप में से किसी भाई ने पूछा है, ब्रो हमरो आईडी अप्रैल मा सकेको हो, अहिले नयाँ कंपनीमा आएको छु, हामी कति महीना को फाइन तिर्नु पर्छ, प्लीज रिप्लाई। दोस्तों ये कमेंट नेपाली में है, आप में से हो सकता है कि बहुत सारे भाइयों ने नहीं समझा होगा। ये भाई पूछना चाहते हैं कि इनका जो आईडी कतर इकामा अप्रैल में एक्सपायर हो चुका है, अभी इस भाई ने नया कंपनी में चेंज कराया है, तो इसको कितना फाइन भरना होगा। तो जैसे इस भाई ने बताया है कि इसका जो इकामा अप्रैल में ख़त्म हो चुका है, तो चलिए हम जो है अप्रैल का लास्ट मान करके चलते हैं। तो लास्ट अप्रैल से लेकर के आगे आपको तीन महीना और भी ऐड करना होगा, मई, जून, जुलाई, मतलब कि जुलाई के लास्ट तक आपको जो है फाइन माफ़ हो जाएगा, उसमें कोई गरामा नहीं आएगा। उसके बाद आपको जो है अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये जो है नवंबर चल रहा है, तो आपको तीन महीना और नवंबर में जितना दिन हुआ है इतना दिन का आपको जो है गरामा आएगा। आज पाँच तारीख है तो लगभग आपको जो है तीन महीना पाँच दिन यानी कि 95 डेज का आपको जो इसके आसपास में गरामा आ सकता है। एक महीने का 300 रियाल होता है, तो इस हिसाब से आपको जो है तीन महीने का 900 रियाल हुआ। इस तरह आपको जो है साढ़े नौ सौ रियाल के आसपास में गरामा आ सकता है। अगले सवाल में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने यहाँ पर जो है कहा है कि मेरा नाम, इसका नाम को मैंने यहाँ पर हाइड कर दिया है, इसको छुपा दिया है ताकि कोई दिक्कत ना हो। इस भाई का कहना है कि मैं छुट्टी में आया था, अभी मुझको तीन साल हो गया है, मैं दोबारा वीज़ा निकालने की कोशिश किया हूँ लेकिन वीज़ा नहीं निकला, इसमें जो है क्या रीज़न हो सकता है। तो यहाँ पर जो इस भाई ने ये चीज़ नहीं बताया है कि इनका कतर इकामा जो है कैंसिल है या नहीं है। अगर आप ये चीज़ बता देते तो मेरे ख्याल से ज़्यादा आसानी होती। अगर आपका कतर आईडी कैंसिल नहीं है तो आप कैसे भी करके कतर आईडी कैंसिल करवा लीजिए, उसके बाद में आपका वीज़ा निकल सकता है। मान लीजिए आपका जो है कतर आईडी कैंसिल है फिर भी वीज़ा नहीं निकल रहा है, तो आप किसी को सीआईडी में भेज करके वहाँ पे अपना आईडी नंबर चेक करवा लीजिए कि क्या दिक्कत है और क्या प्रॉब्लम है। इसी तरह इससे पहले आपने जिस कंपनी में वीज़ा निकलवाया था वो कंपनी वाला भी चेक करके जो अपना सिस्टम ओपन करके देख सकता है किस रीज़न से वीज़ा नहीं निकला है। अगर वो कंपनी वाला नहीं बता रहा है तो आप अपने किसी आदमी को सीआईडी में भेज करके इसके बारे में जानकारी ले लीजिए। आज के तीसरे सवाल में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने यहाँ पर पूछा है, भाई आईडी कैंसिल होने के बाद कतर में कितना दिन रुक सकते हैं। पहली बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये कि कतर में जो है आईडी कैंसिल होने के बाद में मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ता या 10 दिन 15 दिन लोग रुकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं रुकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपकी जानकारी के लिए बताता चलूँ कि इस सवाल को मैंने जो है देखने के बाद में गूगल में सर्च किया तो वहाँ पर मुझे जो लेटेस्ट जानकारी मिली वो ये कि कतर आईडी जो है कैंसिल होने के बाद आप कतर में एक महीना रुक सकते हैं।
एक महीना गुजरने के बाद भी आप अगर कतर में ठहरे रहेंगे तो आप पर जो है दिक्कत होगा, आप पर फाइन आएगा। तो कतर आईडी कैंसिल होने के 30 दिन के अंदर अंदर आप कतर छोड़ करके अपना कंट्री चले जाएं। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक और सवाल नजर आ रहा होगा। इस सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाई कतर में बाइक लाइसेंस कब खुलेगा? मैं यहाँ पर इस भाई को ये बताना चाहूँगा कि इस तरह का जो छोटा मोटा अपडेट होता है वो न्यूज़ में नहीं आता। यहाँ पर मैं जो है आप में से जिन भाइयों के जहन में इस तरह का सवाल होता है कि बाइक का लाइसेंस कब खुलेगा कब बंद होगा, इसी तरह जो है कार का लाइसेंस कब खुलेगा कब बंद होगा, तो आप जो है ड्राइविंग स्कूल है कतर में, बहुत सारे ड्राइविंग स्कूल है बहुत सारी जगहों पर, तो ड्राइविंग स्कूल का नंबर आप लोगों को ऑनलाइन मिल जाएगा, आप लोग सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, या ये कि आप जो है डायरेक्ट ड्राइविंग स्कूल में जाकर के पूछ सकते हैं। दोस्तों आज के लास्ट सवाल में आप में से यहाँ पर किसी भाई ने पूछा है, सर मेरो कंपनी एनओसी दिँदैन, अब म कसरी अर्को कंपनीमा जान सक्छु? इस भाई ने जी यहाँ पर जो है नेपाली में सवाल किया है। इस भाई का कहना है कि इस भाई की कंपनी इसको कंपनी चेंज करने के लिए एनओसी नहीं दे रही है, तो यहाँ पर ये भाई कैसे कंपनी चेंज कर सकते हैं? आप में से जिन भाइयों के जहन में भी इस तरह का सवाल होगा कि कंपनी जो है एनओसी नहीं दे रही है चेंज करने के लिए, तो यहाँ पर हम कैसे चेंज कर सकते हैं? तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आपका जो एग्रीमेंट जब एक्सपायर होता है तो उस वक्त जो है आप चेंज कर सकते हैं, उस वक्त कंपनी वाला आपको नहीं रोक सकता है। यहाँ पर आप लोगों की जानकारी के लिए भी बता दूं वो ये कि अभी जो है कंपनी चेंज करने के लिए कंपनी की तरफ से एनओसी नहीं चाहिए, बल्कि आप कंपनी को सिंपली एक रीजन लेटर दे दीजिए कि मैं आपकी कंपनी में काम नहीं करना चाहता हूँ, फलां तारीख से आपकी कंपनी में मैं अवेलेबल नहीं हूँगा, दूसरी कंपनी में मैं चेंज करके जा रहा हूँ। अगर आप जो है ये लेटर कंपनी वाले को दे देते हैं तो इस लेटर के बेस पर भी आप जो है चेंज करा सकते हैं। दोस्तों इसके बारे में जो है मज़ीद डिटेल से बात करने के लिए आप किसी अपने नज़दीक के टाइपिंग सेंटर में जाकर के बात कर सकते हैं। इसमें कुछ डिटेल है जो कि मैं आप लोगों को वीडियो के अंदर मैं नहीं बता सकता हूं, ताकि वीडियो के ऊपर में कोई प्रॉब्लम ना आए।